ओके विल्कम स्टूरेंट्स मैं मैं इस लेक्षर में आप लोग का बहुत बहुत वेलकम करता हूँ आज हम लोग क्लाश 10 में जो हमने पॉल्लोमियल चैप्टर किया है उसके कुछ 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 को लगाने वाले हैं ठीक है तो चलो देखते हैं टीक है, कुछ कुछ को बच्चो इफ दी फॉल्योमियल चैप्टर कुछ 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 का से इसमें यह हमारे बच्चो जो है क्लाश 10 का है देख लेते हैं कम्प्लेटली दिखाई दे राखने इसमें ओ तो रसा नीचे लेखना पड़ेगा क्लाश 10 मायस से ठीक है क्लाश 10 मायस ठीक है और यह हमारे चैप्टर चला है पॉलिनॉमियल का ठीक है पॉलिनॉमियल चैप्टर है ठीक है इसमें बच्चो हम लोग कुछ कुछ कुशन लिख रहे हैं और शली देखते हैं ठीक है कुशन बच्चो इव दी पॉलिनॉमियल इफ दे इफ दे पॉलिनॉमियल पॉलिनॉमियल एक्स के पावर पोर मायनस 6 एक्स के पावर थिरी प्लस श स्क्रिवार पॉलिनूटर पॉलिनुमियल एक्सक्रिवव्ट पॉलिन। लिदेखते हैं another polynomial x square minus 2x plus k the remainder comes out x plus a find k and a find k and a आपको प्रत्रों क्या करना है k और a की value को find करना ठीक है हो तो चलो देखते हैं हमारा क्या है एक polynomial है जो दूसरे polynomial से divide क्या जा रहा है क्या रहा है एक्स प्लस ही चले ठीक है देखते हैं डिवाइड करके हम लोग ठीक है ठीक है बच्चो तो चलो देखो इसको यह हमारा polynomial है इसको हम लोग क्या करेंगे डिवाइड करेंगे इसको हम लोग डिवाइड करेंगे किस से x square minus 2x plus k से ठीक है इससे हम लोग क्या करेंगे डिवाइड करेंगे ठीक है ठीक है पच्छाँ FAR 4 है यह एक्स स्काइर कैसे आएगा यह लिखेंगे x isousse को ठीक है तो चलो देखो x क की पावर 4 हो गया है minus 2 x के power 3 हो गया plus kx square हो गया ठीक है छहले minus plus minus ठीक है यह तो cancel हो जाएगा हमारा ठीक है क्या हो जाएगा minus 6 x passes by 3 plus 2 x pass by minus 4 x के power 3 ठीक है और यह क्या हो جाएगा बच्चो यह बच्चेगा 16 minus k और x square और यह क्या बच्च रा 25x प्लस 10 ठीक है यह हो गए ठीक है अब यहाँ पर माइनस 4x पावर 3 कैसे आएगा जब यहाँ लिखेंगे माइनस 4x ठीक है तो अब क्या हो जाएगा माइनस 4x और x square की multiply क्या हो जाएगा माइनस 4x की power 3 और यह क्या हो जाएगा plus 8 8x square ठीक है और minus 4kx ठीक है यह हो ठीक है हो गया plus यह हो गया minus और यह हो ठीक है यहाँ गया यह कंट गया ठीक है यह कितना बच जसाएगा 16 मेंसे 8 जाएगा तो बचैगा 8 बच जाएंगा 8 minus k into x square बच जब ठीक है है यहाँ पर यहाँ भी क्यों हो जाएगा बच्छो माइनस 25 है और यह क्या है माइनस 25 और प्लस 4K है और दोनों में X कामन हो जाएगा प्लस 10 बचेगा ठीक है यहाँ पर हो गया अब देखो बच्छो क्या 8 माइनस K है तिहाँ पर 8 माइनस K से कोसेंट में लिखना पड़ेगा क्यों हो जाएगा है यहाँ पर 8 माइनस K इंटो X स्क्वाइर और माइनस 2 8 माइनस K माइनस 2 8 माइनस K X प्लस K इंटो 8 माइनस क्यों हो गया ठीक है अच्छो ठीक है चलो आगे देखतें क्यों हो जाएगा यह माइनस हो गया यह प्लस हो गया यह माइनस हो गया यह कंसिल आउट हो गया ठीक है अब कितना बच्छों आपर है कि यह माइनस 25 है यह क्य माइनस नाइन और यह बच्चो क्या है? प्लस 2K होगा तो 4K में से क्या हो जाएगा? 2K प्लस हो जाएगा बच्चेगा 6K ठीक है? यह हो गया, इंटू X और यह क्या होगा बच्चो? बच्चेगा 10 माइनस 8K प्लस K 2K अब क्या बच्चो इसकी बद हम लोग डिवाइट कर सकते हैं इसको? इसके बद डिवीजिन नहीं हो पाएगा क्यों? क्योंकि इसमें जो है जो रिमेंडर बच्चरा उसकी पावर क्यों हो गई? जो डिवाइडर है उसके पावर से छोटी हो गई ठीक है छोटी पार जब होती हुथ इसके बाद discord करते हैं छोड़ देते है ठीक है ठीक है ओ अब इसके बाद हम दिवाइड नहीं करेंगे ठीक है और यहाँ पर दो हमारा remainder क्या बचा यहाँ पर यह remainder हमारा क्या है यहाँ पर remainder हमारा क्या है तो remainder क्या बचा बचो remainder बचा हमारा minus 9 plus 2k x plus 10 minus 8k plus k square यह हमारा remainder बचा है ठीक है यह हमारा remainder है बट हमारे question में remainder क्या given है x plus a इसका मतलब क्या हो जाएगा x plus a is equal to हो जाएगा minus 9 plus 2k into x plus 10 minus 8k plus k square, ठीक हो, यह हो गए, ठीक है आप क्या करेंगे इसको comparing both sides comparing both sides, ठीक है दोनों side को क्या करेंगे, ठीक है तो इधर coefficient क्या है, इसका 1 है इधर क्या है, minus 9 plus 2k है, ठीक है तो 2 क्या क्या आजाएगा बच्चो, 2 क्या आजाएगा 10, तो k क्या आजाएगा बच्चो 5 आजाएगा, ठीक है यह हो गया 5 और एक किस्तना होगा, compare करने बच्चो ए होगा हमारा 10 minus 8 plus k का square हो गया, ठीक है तो रखके की बहले, 5 रखो इसमित क्या आजाएगा 10 minus 8 into 5 plus 5 का square एक इतना आगे बच्चो 10 minus 40 plus 20, 5 ठीक है तो एक इतना आगे बच्चो आएगा minus 5 एक बच्चो कितनी आगी minus 5 आगे, ठीक है इस तरीके बच्चो हमारा final answer क्या रहा k equal to रहा 5 और a equal to रहा minus 5 ठीक है यह हो गया k is equal to 5, a is equal to minus 5 होगा ठीक है यह बच्चो होगा ठीक है यह question हमारा complete होगा बच्चो चोड़ा अगला question देखते हैं हम लोग तो इसको note down के लिए students इसके बाद हम अगला question हमारे note करेंगा, उस करेंगा, यह बहुत important question है हमारे formula meals के से ही बड़ पाद आब यह से ठीक है hmm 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 ठीक है यह हो गया चलो बहुत बहुत क्विश्चन हम निकालते बच्चो क्विश्चन है if two zeros of polynomial, if two zeros of polynomial, of polynomial, x ke power 4 minus 6x ke power 3 minus 26x square plus 138x minus 35, are 2 plus minus root 3, find other zeros, find other zeros, find other zeros, ठीक है हमें क्या करना है, other zeros find out करना, ठीक है if two zeros of polynomial, are 2 plus minus root 3, find other zeros, ठीक है चलो बच्चो, जैसा कि हमें यह क्या है, polynomial, degree 4 का polynomial है इसके पास कितने zeros होने चाहिए, 4 zeros होने चाहिए, बट कितने zeros given है आपे, 2 zeros two plus minus, एक बार plus लेंगे तो पहला zero मिलेगा, minus लेंगे तो दूसरा zero मिलेगा, ठीक है तो चलो देखो चलो, given zeros क्या है, हमारे पास two plus minus root 3 तो एक बार plus लेंगे, दूसरी बार minus लेंगे, यह हमारे बच्चो क्या given zeros है, ठीक है यह given zeros हो गए, ठीक है और इसको भी x मेंसे minus करने कर तो क्या जाएगा ठीक है, यह हो गया इसके बाद दोनों को क्या कर लो, multiply कर लो, ठीक है अभी थोड़ा सूर simplify कर लो, क्या हो जागा यह x minus 2 plus root 3 हो जाएगा यह x minus 2 और x minus 2 minus root 3 और यह plus root 3 हो जाएगा, अब इसकी बाद उसके क्या करो इन दोनों को, कर लो multiply, ठीक है multiply कर लो कर लो कि क्या जाएगा अच्छो, आ जाएगा आ जाएगा, अब दोको इसको a मान लो, इसको a, इसको b मान लो, तो क्या आ जाएगा x minus 2 का whole square minus root 3 का square हो गया, ठीक है और simply phi करो ठीक हो जाएगा, x square plus 4 minus 4x minus 3, ठीक है तो क्या जाएगा, x square minus 4x plus 1 आ जाएगा ठीक है, यह हो गया हमारा, ठीक है अब इसके बाद क्या करेंगा, जो इसको divide करेंगे, ठीक है चलो, इसको divide करते हैं, ठीक है तो divide करिए चलिए, x square minus 4x plus 1 से divide कर देंगे किसको x की power 4 minus 6x की power 3 minus 26x square plus 130 8x minus 35, ठीक है इससे divide करें, ठीक है अभी क्या हो जाए गया हमारा, x square हो गया x की power 4 minus 4x की power 3 और plus x square, ठीक है यह क्या हो जाएगा, minus plus, यह minus, ठीक है यह क्या हो जाएगा, minus 6x power 3 plus 4x power 3, क्या हो जाएगा, बचेगा, minus 2x power 3 ठीक है, यह हो गया और यह क्या हो जाएगा, minus 26x square, minus x square मिलके, क्या हो जाएगा, minus 27x square हो गया, ठीक है कितना हो गे ठीक है प्लस 138 x minus 35 यहोगा ठीक है अब देखो यहाँ पर minus 2x power 3 x square है चैनल क्या हो जाएगा minus 2x लेंगे यहाँ ठीक है ठीक है तोछ जाएगा minus 2x की power 3 और plus 4 to the 8 x square minus 2x हो गे ठीक है सांट चंज को और फलस कर दी माइनस कर दी फलस कर दी इकाट गया ठीके बिगे यह क्यt हो जाएगा मैनिस 27 माइनस 58 मिल गदी माइनस 35 एक्स का स्टीक्वाइब और एकनल हो जाएगा 138 प्लस 2 140 एकश हो गया माइनस 35 आगया ठीके यह सब्सक् तो यह हो गए ठीक है अब यहां पर दिखो यह x square है यह minus 35 x square है यहां के लिखेंगे minus 35 लिखेंगे ठीक है तो multiply करो भी स्वेस से क्या जाएगा minus 35 x square plus अब का 140 x हो जाएगा बच्चो ठीक है और यह minus 35 तो overall एक cancel हो जाएगा plus minus plus ठीक है overall सब cancel हो जाएगा तो remainder क्या गई पुच्छो 0 आगया remainder क्या हो गया 0 हो ठीक है remainder जिब 0 हो जाता है जो कोसंट होता है उसी को factorize करो ठीक है जो कोसंट हमारा क्या है कोसंट qx is equal to is x square minus 2x minus 35 ठीक है इस को factorize कर लो यह ही क्या हो जाएगा जो यहां करते हैं को सिंट को तो क्या हो जाएगा अब दिखो इसको फैक्टराइज करने भी क्या होगा यह हो जाएगा एक्स स्क्वाइर माइनस से बने X plus 5X minus 30, 5 हो गया, ठीक है, इतना आ गया, अब उसके बाद क्या हो जा गई है, यहां पर कामन लो, तो क्या आ जाएगो चोई है, X कामन निया, तो क्या बचाए, X minus 7 बचाए, इसमें 5 कामन देंगे, तो X minus 7 बचाएगा, ठीक है, तो हमारे पास बचो क्या हो गया, इसके, इसक X minus 7 बचाए, ठीक है, तो X की values हमारे पास क्या है कि 0 लखने पर, minus 5 बचाएगा और 7 बचाएगा, ठीक है, तो हमारे other zeros, zeros क्या हो गया बचाएगे, यह तो other zeros है, यह हमारे other zeros है, overall zeros क्या हो गचाएगे, ठीक है, आपके 2 plus minus root 3, यह तो पहले से गिवन थे, minus 5 बचाएगा, यह वह बच्वो ठीक है चलिए ठीक है बच्वो आप इसको और नोट डाउन कर लेजिए अब इसकी बात मैं अगले कुश्चिन की तरह बढ़ हूँ ठीक है नोट कर लेजिए इसको अगले को अगले करते हैं इसमें लोग ठीक है तो रही होगे बच्वो नोट कर लेजिए होंगे मैं इसको एरेज कर रहा हूँ ठीक है कर दो बच्वो नोट है ठीक है चलिए अब दूसरा क्वेश्चन लिखते हैं जो है find a cubic polynomial, find a cubic polynomial, find a cubic polynomial with sum of product, with sum sum of product sum of product of its zeros taken to taken to at a time and product of and product of zeros, product of zeros is two minus seven minus four ten respectively, ठीक है यह रब दूसरा को पहले अब जर्ब करिए आप ठीक है, इसमें हमें a cubic polynomial find out करना है, क्या find out करना है, जिसमें इसके zeros का sum क्या है, 2 है, और sum of product of zeros taking to at a time is minus seven and product of zeros is minus 14, ठीक है, तो let करो बच्चो, let करो, let zeros of zeros of polynomial are alpha, beta, gamma, यह मानलो zeros हो गए, ठीक है, है कि नहीं, आप देखो, क्या given है, given क्या है, बच्चो, given क्या बच्चो, alpha plus beta plus gamma क्या है, 2 है, ठीक है, sum of zeros है न यहीं तो, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, लिख सकते हैं, यहाँ पर, sum of zeros equal to क्या given है, sum of zeros equal to क्या given है, बच्चो, to many, alpha plus beta plus gamma क्या given है, बच्चो, to given है, इसको equation 1 बना दी, ठीक है, उसके बाद क्या है, sum of zeros, sum of zeros, sum of product of zeros, sum of zeros, sum of zeros, sum of zeros, sum of zeros, taken to eta, time is equal to minus seven, ठीक है, बच्चो, मनलब हमें, 2 zeros, एक साथ में लो, उनका product के लो, फिर उसके बाद उनका sum कर लो, तो 2-2 zeros एक साथ लेते चलो, पहले alpha, beta को साथ में ले लो, फिर उसके बाद beta, gamma को साथ में ले लो, फिर उसके बाद gamma, alpha को साथ में ले लिए, तो हमारा क्या given बच्चो, product of zeros, equal to क्या है, minus 14 है, ठीक है, हम, ओके, ओके, इस प्रॉन, तो ये given है, product of zeros, equal to minus 14 है, meaning, product of zeros क्या हो जाएगा, बच्चो, alpha, beta, gamma हो जाएगा, क्या minus 14 हो गया, ये equation number 3 हो गया, ठीक है, ये आ गए बच्चो, ठीक है, अब जीको पुबिक पॉल ले मिल, क्या, फामला क्या होता है, ठीक है, क्या होता है, क्या होता है, क्यूबिक पॉल ले मिल, ठीक है, बी नोड एट, बी नोड एट, क्यूबिक पॉलिनोमिल, पॉलिनोमिल इस गीवेन बाई, is given by k break it के अंदर के हो जाएगा x के power 3 minus alpha plus beta plus gamma into x square plus हो जाएगा कुछ हो plus हो जाएगा alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha into x हो तब चो ठीक है minus alpha beta gamma यह होता बच्चो cubic polynomial को find out करने का formula होता ठीक है तो क्या जाएगा बच्चो एक k रख हो गया k तो कोई भी ना 0 real number होता ठीक है अब सभी value यहाँ पर रख दो x power 3 equation 1 से alpha plus beta plus gamma की value क्या है 2 है तो क्या आगे 2x square आगी है equation 2 से alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha की value की value क्या होच्चो minus 7 हो ठीक हो जाएगा minus 7 x हो जाएगा ठीक है alpha beta gamma की value क्या होच्चो minus 14 है तो minus minus 14 हो ठीक है यह हो गया चलो और थोड़ा से simplify करते तो आजाएगा k x power 3 minus 2x square minus 7x plus 14 यह हो गया students ठीक है यह हो ठीक है और लिख दीना है आप है where k is non-zero real k is non-zero real लंब ठीक है यह अब अब ठीक है यह question है important question था students ठीक है आपको यह question अच्छे से note कर लेजिए ठीक है और इसको बहुत अच्छे समझ लेजिए ऐसे question exam में बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं ठीक है तो इसको note कर लेजिए इसके बाद मैं एगले question की तरफ बढ़ूँगा ठीक है चलिए 10 second का time मैं आपको देता हूँ इसको note कर लेजिए ठीक है इसके बाद तब तक मैं एगले question को select करता हूँ ओके students आपने note कर लिया होगा अब मैं अगले question के तरफ बढ़ता हूँ ठीक हो चो question क्या बच्छों question है if zeros are polynomial if zeros are polynomial if zeros are polynomial x की पावर 3 minus 3x square plus x plus 1 r a minus b a and a plus b find a and b तो ठीक है high end a and b okay इस question को बच्छों पहले ध्याँ समझें ठीक है इस question में क्या आगया है एक polynomial given है और उसके 0s given है 0s क्या है a minus b a a और a plus b a 0s है ठीक है उसके बाद क्या करना है आपको a और b की value को find out करना है ठीक है चलो ठीक है देखते हैं तो पहले polynomial लिख लो ठीक है x power 3 minus 3 x square plus x plus 1 ठीक है अब इसको standard polynomial से compare कर लो standard polynomial होता क्या है a x square sorry a x cube plus b x square plus c x plus d a आपका standard polynomial होता है ठीक है अब इससे compare कर बच्चो तो capital a क्या मिलने वाला है मिलेगा 1 capital b मिलेगा क्या minus 3 capital c मिलेगा 1 capital d भी मिलेगा 1 ठीक है यह आगए ठीक है अब उसकी बाद क्या होता बच्चो हम जानते हैं कि sum of sum of 0 is equal to क्या होता बच्चो minus b by a होता है ठीक है अब 0 is क्या बच्चो a minus b है a है और a plus यह हमारे 0 जानते बच्चो हमें ने इनको sum कर दिया ठीक है अब इदर minus b की बच्चो क्या है b की बच्चो minus minus 3 बच्चो a मतलब 1 ठीक है is equal to 3 यहां देखो मतलब मतलब जानते हैं अब उसके बाद हम जानते हैं कि product of zeros क्या होता है product of zeros is equal to क्या होता c by a ठीक है product of zeros क्या हो जाएगा a minus b a और a plus b is equal to क्या हो जाएगा c c मतलब क्या हो गए पच्चब 1 a मतलब b1 ही है ठीक है अब देखो a minus b और a plus b मिलकर क्या बनाएंगे a square minus 1 हो गए ठीक है अब दो कि a की value क्या आई है बच्चब 1 आई है तो 1 रखते है यहाँ पर put a is equal to 1 तो क्या जाएगा 1 into 1 square minus b square is equal to 1 तो 1 minus b square is equal to 1 तो b square equal to क्या आई बच्चो 0 तो b की value क्या आगे बच्चो 0 आगे ठीक है इस तरीके से हमारा इसका answer आगया overall क्या मिला a की value हमें मिली बच्चो 1 और b की value क्या मिली 0 मिल गए ठीक है यह हो गया हमारा ठीक है नोट के लिजिए बच्चो ठीक है इसको और ठीक है इसके बाद मैं अगले question के तरह बढ़ता हूँ ठीक है ठीक है इसको नोट करने के लिए 10 सेकंड का time देता हूँ तब तक आप इसको नोट कर लिजिए ठीक है ओके चलो बच्चो आपने नोट कर लिए होगा अब हम आगे बढ़ते हैं ठीक है चलो बच्चो एक question अब लोग करते हैं ठीक है question बच्चो मारा if a roots of polynomial x square 5x square plus 9x minus 15 और reciprocal of each other each of each other ठीक है तो थोड़ा मत्सा मैं correction करना चाहाँ को question मैं यहाँ पर minus 15 k कर लिए ठीक है 15 k ठीक है और reciprocal of each other find value of k हमें k की value find out करना ठीक बच्चो तो पहले तो polynomial निखलो चुक्या है 5x square plus 9x minus 15 की यह हमारा polynomial इसको compare को रहे standard polynomial ax square plus bx plus c से ठीक है तो a की value क्या आएगे बच्चो 5 आएगी b की value आएगी 9 c की value आगी minus 15 की आगी ठीक है यह c की value होगे ठीक है अब देखो roots select करो let roots are alpha एक root alpha मानने था हमारा दूसरा root मानना क्या पड़ेगा one by alpha क्योंकि roots क्या है रेशी प्रोकल है रेशी प्रोकल का मतलब ही होता है एक root alpha है दूसरा one upon करके लिए ठीक है एक alpha है और one by alpha in का product कर लो c की value की बच्चो minus 15 है के है और a की value 1 है ठीक है alpha से alpha बच्चो यहां पे cut गया तो क्या आगे बच्चो आगया one is equal to minus 15 की आगया तो k की value क्या बच्चो minus 1 by 15 आगे ठीक है यह k की value होगे यह हमारा बच्चो क्या हो गया final answer हो गया ठीक है इसको no down कर दिए ठीक है ठीक है तो इस तरीके से मैंने क्या किया यह जो है question complete के ठीक है ऐसे बहुत सारे question आप concept आपको मैंने सारे concept बता दिया है ठीक है call ml से related तो आप किसी भी question को call ml से attempt कर सकते हो ठीक है ठीक है ठीक है अब different type of problems को करिए ठीक है अगर जो आप किसी question में आपको problem हो थी तो आप उसको comment section में बता सकते हैं ठीक है मैं उसको जरूर सेरूर आपके problem को solve करने की questions करूँगा ठीक है okay thanks very much किसी ओूस्छी मिड़ती ढस्ता ओूद्ड़ थे साम्परदी को झालाग जा झालागा ऑम्दास्ब्स्ट्स रीक है मुझगा दो क्याओ प्रवादी धुल्हादी